CAPF AC 2022 का फॉर्म जो है वो ट्वेंटियथ को आ रहा है, ntth April को। इसमें से EWS Certificate के फॉर्मेट में सबसे ज़्यादा कैंडिडेट्स को इशू होता है, सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होता है। तो इससे संबंध में जो आपका फॉर्मेट है, करेक्ट फॉर्मेट है, वो उसके बारे में मैं आपको बता रहा हूँ। मेजोरिटी कैंडिडेट को जो प्रॉब्लम हो रहा है इसमें फाइनेंशियल ईयर वाले में प्रॉब्लम होता है कि हम फाइनेंशियल ईयर को क्या रखें। सिंस आपका जो फॉर्म आ रहा है वो फॉर्म आपका इन द सेंस की देखा जाए तो हम अभी वर्तमान का जो फाइनेंशियल ईयर एक तरह से जो चल रहा है तो ये एफ वाई ट्वेंटी टू और ट्वेंटी थ्री ये चल रहा है। लेकिन सिंस आपका ये जो अभी ये फाइनेंशियल ईयर स्टार्ट हुआ, लेकिन जो आपका इनकम है तो वो इनकम पिछले फाइनेंशियल ईयर के आधार पे होता है, ये वैलिड फॉर। तो टू टर्म्स होते हैं, वो आप सर्टिफिकेट के फॉर्मेट देखो, उस सर्टिफिकेट के फॉर्मेट के अनुसार ही आपको देखना है। तो इसमें देखो इंग्लिश और हिंदी वाले हमने दोनों में लिए हैं। तो इसमें ये देखो, ये सर्टिफिकेट नंबर ये वो इशू करेंगे, ये डेट आपके। अब देखो वैलिड फॉर ईयर, तो ये valid for year, for the year इसमें आपका होगा ट्वेंटी टू ट्वेंटी थ्री। अब एक ये जो आपका होता है इनकम, जो इनकम एंड एसेट है वो बेस्ड है वो ट्वेंटी वन ट्वेंटी टू, यानी कि जो आपका, अ, फर्स्ट अप्रैल 2021 से स्टार्ट होकर के थर्टी फर्स्ट मार्च 2022 ये तक का जो फाइनेंशियल ईयर चला, ये इसके आधार पे आपके एसेट और इनकम, यानी कि जो इनकम होना चाहिए वो आपका एट लाख, अ, से कम होना चाहिए, यानी कि फाइनेंशियल ईयर 21 में। और उनके फैमिली को जो आपका जॉइंट फैमिली व्हाटसोएवर फैमिली जो है, अब किसी फैमिली में कंबाइंड है तो कंबाइंड का वो लिया जाएगा, किसी फैमिली में सिर्फ mother father son and daughter हैं व्हाटसोएवर हैं, तो उनका जो एसेट होना चाहिए, एग्रीकल्चरल लैंड होना चाहिए वो फाइव एकड़, अ, या उससे अधिक नहीं होना चाहिए, यानी कि फाइव एकड़, अ, से कम होना चाहिए। अब रेसिडेंशियल फ्लैट है वो जो थाउजेंड स्क्वायर फीट से, अ, अबव नहीं होना चाहिए। रेसिडेंशियल प्लॉट है ये, अ, हंड्रेड स्क्वायर यार्ड, तो नोटिफाइड म्यूनिसिपैलिटी में हंड्रेड स्क्वायर यार्ड का मतलब है नाइन हंड्रेड स्क्वायर फीट।
और residential plot of 200 square yards यानी कि 1800 स्क्वायर फीट या उसे जो है वो अदर देन नोटिफाइड म्यूनिसिपैलिटीज में नहीं होना चाहिए। तो ये आपको मेन आपका फाइनेंशियल ईयर को देखना है। इसी में आप हिंदी में देखो यदि तो ये फॉर एग्जांपल ये उत्तर प्रदेश के लिए फॉर्मेट था। मान के चलो कि कुछ स्टेट्स हैं जहाँ हिंदी में बनाए जाते हैं, फॉर एग्जांपल बिहार, यूपी, ये सब में आज के डेट में हिंदी वाले पे अधिक जोर दिया जाता है, वो बनाया जाता है। तो देखो ये जो वित्त वर्ष है, वित्तीय वर्ष मान्य, इसमें आपका होगा ट्वेंटी टू ट्वेंटी थ्री और ये जो आपका वित्तीय वर्ष होगा ये ट्वेंटी वन ट्वेंटी टू। इस बात का आपको प्रॉपर तरीका से ध्यान रखना चाहिए। देखो एक कंडीशन ये लोग रखते हैं कि जो आपका ये ईयर है ये आपका 21 22 के लिए वैलिड होना चाहिए, इन द सेंस इसके इनकम के आधार पे जो बीत वर्ष अभी बीता, चूंकि आपका फॉर्म भरने का स्टार्ट डेट होता है ट्वेंटियथ अप्रैल। ये अब सिविल सर्विसेज वाले देखो, सिविल सर्विसेज का फॉर्म जो आया था वो यानी कि पिछले फाइनेंशियल ईयर में आया था। आपका फॉर्म जो है CAPF का वो इस फाइनेंशियल ईयर में आ रहा है, तो इस वजह से आपका वो चेंज होता है, चेंज हो रहा है। तो ये आपको ध्यान रखना है मेनली। और आप जो लास्ट डेट ऑफ फॉर्म है आपका फिल फॉर्म फिल करने का लास्ट डेट है, उससे पहले का आपका बना हुआ होना चाहिए। तो जिन लोगों ने फॉर एग्जाम्पल अभी नहीं बनाया है तो जितना जल्दी हो उसको बना लो, लास्ट डेट से पहले बना लो। अभी आप देखो किसी भी एग्जाम में, जिस भी एग्जाम में आपने देखा अभी EWS का कट ऑफ जो है कम जा रहा है। यह दो साल तीन साल में बराबर हो जाएंगे, आपके जनरल और EWS में कोई अंतर नहीं रह जाएगा। लेकिन अभी जब तक आपके पास अपॉर्चुनिटी है तो आप उसका प्रॉपर तरीका से लाभ उठाइए। फिर अदरवाइज है कि समटाइम हाफ मार्क्स का डिफरेंस हो सकता है, वन मार्क का डिफरेंस हो सकता है। इनफैक्ट आपने देखा ऑलरेडी कि जो बहुत सारे कंपोनेंट हैं जिसमें जनरल और ओबीसी के बराबर हैं। समटाइम इनफैक्ट देखोगे कि ओबीसी वाले में ज़्यादा कट ऑफ जा रहे हैं, तो उसके वो अलग क्राइटेरिया है। अदरवाइज इन जनरल है कि बहुत बार आप देखो कट ऑफ तो समटाइम बराबर है, लेकिन अभी जब आपके पास एडवांटेज है तो उसका एडवांटेज आप लो। तो ये ध्यान रखो कि जो ऊपर मान्य वाला के लिए 2022 और 23 यानी 22 23, और ये जो इनकम आपका होना चाहिए, ठीक है, जिनका फोटोग्राफ अब नीचे अभिप्रमाणित है, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के सदस्य हैं, क्योंकि वित्तीय वर्ष इतना में यानी कि जो बीत चुका है उस वर्ष में आपकी जो आय है फैमिली की, परिवार की, वो 8 लाख रुपए से कम है और इनके स्वामित्व में कोई भी परिसंपत्ति नहीं है। तो ये क्राइटेरिया है, तो ये आप आओगे। तो यही दो चीज का मेनली ध्यान, एक तो डेट आपका होना चाहिए जो एक तरह से पहले होना चाहिए, in the sense form fill करने के पहले, और ये मान्य जो होना चाहिए ये इसमें 2022-23 और इसमें 2021-22। तो ये आप दोनों इंग्लिश और हिंदी जिसमें भी बना रहे हो, ठीक है। तो आ, इसको बनाओ। कुछ भी क्वेश्चंस, क्यूरी और डाउट्स होता है तो आप हमें इस व्हाट्सएप नंबर eight five two seven one four six four nine eight या फिर इस Telegram number seven four zero four nine zero nine six six nine पे मैसेज कर सकते हैं। और जिनको भी फॉर एग्जांपल लगता है कि हम टेस्ट लिख सकते हैं, लिखना चाहिए, उसका फ़ायदा है, तो आप संपर्क कर सकते हो, क्योंकि जब अपना टाइम देते हो तो फुल रूप से दो। Okay, thank you.